हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोशन है और आज हम लोग बनाने वाले हैं एकदम क्रिस्पी ब्रेड के पकौड़े। ये देखिए कितने क्रिस्पी हैं। तो चलिए बनाते हैं क्रिस्पी ब्रेड पकौड़े। सबसे पहले मैंने दो बॉयल आलू लिए हैं, एक प्याज चॉप किया हुआ डाला है, दो से तीन चॉप हरी मिर्च डाली है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसकी मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। चॉप हरा धनिया मैंने इसमें डाल दिया है। स्वाद अनुसार ब्लैक सॉल्ट, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और इसे अच्छे से हम मैश करेंगे। मैश आपको अच्छे से करना है। एक ब्रेड ले ली है मैंने। ब्रेड आपको एक दिन कम से कम पुराना लेना है, एकदम फ्रेश ब्रेड नहीं लेना है। मैंने आलू की लोई ली है ढेर सारी अपने हाथों में। सेंटर में इसके ब्रेड के रख देना है। एक दूसरी ब्रेड आपको लेनी है, इसके ऊपर रख के आपको प्रेस कर देना है। और ये देखिए, अगर आपकी एकदम फ्रेश ब्रेड होगी तो ये टूट जाएगी, तो इसीलिए एक दिन पुराना ब्रेड लीजिए। तो अब एक बाउल में चार चम्मच मैदा और चार चम्मच कॉर्नफ्लावर, इक्वल क्वांटिटी आपको लेनी है। एक चौथाई चम्मच मैंने नमक डाल दिया है इसमें। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे मिलाना है। इसका बैटर ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, देखिए ऐसा होना चाहिए। तो हमारा जो बैटर है वो तैयार हो चुका है। ये ब्रेड क्रम्स हैं, अगर देसी भाषा में बोले तो ब्रेड का चूड़ा है, फ्रेश ब्रेड का ब्रेड का। तो अब हम घोल में इसे डीप करेंगे। डीप आपको बहुत अच्छे से करना है। ये देखिए मैंने चारों तरफ से इसको उठा उठा के भी इसमें घुसेड़ा है। अगर डीप में अच्छे से नहीं होगा तो इसमें ऑयल अंदर घुस जाएगा। तो अब हम ब्रेड क्रम्स में इसे अच्छे से कोट करेंगे। चारों तरफ से आपको दबा दबा के करना है ये प्रोसेस। और ये देखिए ये तैयार हो चुकी है। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। मैंने ऑयल मीडियम फ्लेम पे गरम किया है, इसमें ये ब्रेड डाल देना है धीरे से। इसके ऊपर थोड़ा गर्म ऑयल डालेंगे ताकि फ्लिप करते समय, पलटते समय ये टूटे वगैरह ना। तो अब मैं इसे पलट पलट दिया है मैंने और एकदम ऐसा गोल्डन, एकदम ये देखिए क्रिस्पी होने तक इसे हम डीप फ्राई करेंगे। ये तैयार हो चुका है। उम्मीद करता हूँ कि रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। आप अपने घरों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी बनती है। तो आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए वीडियो, एक नए रेसिपी के साथ। तब तक सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस।